नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी सादा Blouse Cutting and Stitching. ये हमारा सादा Blouse है। तो सबसे पहले हमें Blouse का नाप लेना है और ये सबसे पहले अस्तर की कटिंग करेंगे और उसके बाद साड़ी के कपड़े की कटिंग होगी। Blouse को हम अच्छे से रख लेंगे। इसकी जो चेस्ट है वो है तीस, यानी कि पंद्रह इंच है। यहाँ पे पंद्रह इंच है तो दोनों साइड तीस हो जाएगा। तो तीस चेस्ट है। अब इसके जो शोल्डर है वो है ग्यारह इंच के, तो ग्यारह का आधा साढ़े पाँच इंच होगा, तो साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लेंगे। तीस इंच चेस्ट है तो पंद्रह एक साइड है और पीछे का जो पल्लर है वो भी नापेंगे। पीछे का पल्लर कितना है, यहाँ पे इसका जो लंबाई है पीछे की वो बारह इंच की है। सबसे पहले पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे, उसके बाद हम तीन इंच लेंगे गुंजाइश। अब ये हमारे आगे और पीछे के पल्लर हैं। अब पीछे की लंबाई लेंगे, इसको लंबाई में डबल कर लेंगे। अब बारह इंच की लंबाई है तो एक इंच ज़्यादा लेंगे, तो हम यहाँ पे तेरह इंच पे निशान लगा लेंगे। और इसके शोल्डर साढ़े पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच लेंगे हम आरोमल। अब यहाँ पे इंची टेप रख के आधा इंच और गोलाई का निशान लगा लेंगे। ढाई इंच की लेंगे हम गले की चौड़ाई। गले की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, तो गले की कटिंग हम बाद में करेंगे। या बुकरम का भी गला बना सकते हैं पीछे का डिजाइन का। अब पीछे के पल्लर को हम आगे की साइड रखेंगे। अब आगे और पीछे के आरोमल हमारे दोनों बराबर हैं। अब हम यहाँ पे डेढ़ इंच ले लेंगे गुंजाइश। वो हम किस लिए लेंगे, डेढ़ इंच जो हम प्लेट डालेंगे और उसमें तीरा लगाएंगे, इसलिए पीछे के पल्लर से आगे का पल्लर हमें डेढ़ इंच ज़्यादा लेना है। अब पीछे का पल्लर अलग कर देंगे। आधा आधा इंच हम यहाँ पे इस तरीके से आरोमल का निशान लगा लेंगे। जो आगे के पल्लर है, जो आगे का पल्लर है आधा इंच हम आरोमल की कटिंग करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे प्लेट डालेंगे और आगे की साइड झोलना है इसलिए। अब ढाई इंच लेंगे हम गले की चौड़ाई और लंबाई लेंगे इसकी छः इंच। ये ढाई इंच चौड़ाई है, लंबाई छः इंच।
अब गले की कटिंग करने के बाद अब लगाएंगे तीरे का निशान। अब यहाँ पे हम 12 इंच पे तीरे का निशान लगा लेंगे, क्योंकि चेस्ट कम है, सीना कम है, तो इसलिए हम 12 इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच हम यहाँ पे लेंगे ऊपर की साइड, तीरे का जो नीचे का शेप है वो आ जाएगा एक इंच ऊपर की साइड लेने से। अब यहाँ पे तीरे की कटिंग कर लेंगे। अब लगाएंगे हम यहाँ पे प्लेट का निशान और टक्स का निशान। साढ़े नौ इंच पे हमने यहाँ पे टक्स का निशान लगा लिया। अब नीचे की प्लेट हमें बराबर बीच में डालनी है, तो पहले हम अपना फिटिंग का कपड़ा निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारा फिटिंग का कपड़ा हो रहा है साढ़े सात इंच, तो साढ़े सात इंच का आधा करेंगे इस तरीके से। तो हमें पौने चार इंच पे नीचे की प्लेट का निशान लगाना है। अब इसके बराबर हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे, आरोमल का निशान। छः इंच पे हमने आरोमल का निशान लगाया है और यहाँ पे दो इंच ऊपर रखेंगे प्लेट। ये हमारी बगली की प्लेट है। दो दो इंच की हमें यहाँ पे दूरी रखनी है। अब यहाँ पे कैंची का कट लगा देंगे। अब ये दोनों तीरे तैयार हैं हमारे आगे के पल्लर। अब बाजू की कटिंग करनी है। अब यहाँ पे हमारी बाजू की लंबाई है वो नापेंगे। इसकी जो लंबाई है वो है साढ़े तीन इंच, तो कपड़े की लंबाई हमें साढ़े चार इंच लेनी है। कपड़े की चौड़ाई लेंगे हम सत्रह इंच की। अब कपड़े की चौड़ाई ली है हमने सत्रह इंच और इसकी लंबाई साढ़े चार इंच लेनी है। अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे कटिंग का। अब दो इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे और इसको ले जाएंगे ऊपर की साइड इस तरीके से। ये हमारा कटिंग का निशान हो गया। ये खुली वाली साइड है, यहाँ पे हमने दो इंच लिया है इस तरीके से। अब यहाँ पे थोड़ा सा मोरी का कटिंग कर लेंगे। तो मोरी को हम इस तरीके से रखेंगे, बाजू की मोरी है तो यहाँ पे हमें इस तरीके से निशान लगाना है और गुंजाइश रखेंगे दो इंच। अब ये हमारा जो साड़ी का कपड़ा है इसको रख लेंगे डबल करके। अब ये बंद वाली साइड है, यहाँ पे हम पीछे का पल्ला रखेंगे। नीचे का तीरा हमने यहाँ पे रखा है, आगे का पल्लर यहाँ पे रखेंगे।
अब देखिए ये हमारा तीरा है नीचे का और ये आगे के दो पल्लर हैं। अब बाजू की कटिंग होगी तो ये बॉर्डर को निकाल लेंगे, इसको आधा आधा करके लगाना है। अब देखिए डबल कर लेंगे कपड़े को और अस्तर का जो कपड़ा है कटिंग का वो रख लेंगे। अब हम पहले नीचे की साइड मोरी पे सिलाई लगाएंगे, यहाँ पे पहले सिलाई लगाएंगे, उसके बाद इसको अंदर की साइड दबा के फिर सिलाई लगाएंगे। तो अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ। अब देखिए सबसे पहले हमें सिलाई लगानी है, तो देखिए हमने सिलाई लगा ली है, साड़ी के कपड़े को नीचे रखा है, अस्तर को ऊपर। अब अस्तर के बराबर कटिंग कर लेंगे। अब सबसे पहले हम यहाँ पे जो हमारा ये गला है वो प्लेट डालेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे लेंगे हम आधा इंच, आधा इंच लेने के बाद इसको कम करते हुए उतारेंगे। अब नीचे की प्लेट की चौड़ाई लेंगे हम इसको डबल करके एक इंच और इसको भी कम करते हुए उतारना है। अब यहाँ पे लेंगे आधा इंच और इसको भी कम करते हुए उतारेंगे। अब आरोमल वाली प्लेट की चौड़ाई लेंगे आधा इंच, यहाँ पे आधा इंच और इसको कम करते हुए उतारेंगे। अब इसके बाद अब ये नीचे का तीरा लगाएंगे यहाँ से। अब देखिए नीचे के तीरे पे हमने सिलाई लगा ली है, पहले नीचे लगाई है और फिर ऊपर लगा ली। अब इसको जोड़ेंगे। अब ये हमारी चारों प्लेटें डल गई और नीचे का तीरा भी लग गया। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से प्लेटें डालनी है, तीरा लगाना है। ये दूसरी साइड भी इसी तरीके से प्लेटें डालनी है, तीरा लगाना है। अब लगाएंगे हम इसमें हुक वाली पट्टी और काज वाली पट्टी। अब यहाँ पे इसकी जो चौड़ाई है वो डेढ़ इंच की है पट्टी की, और इसको अंदर की साइड दबा देंगे।
अब इसको हमने अंदर की साइड दबा दी। अब इस पर हम इस तरीके से तुरपाई कर लेंगे। अब बनाएंगे हम काज वाली पट्टी। अब इसको हमें डबल करके ये इसकी जो चौड़ाई है वो चार इंच की है, इस तरीके से चार इंच चौड़ाई, इसको डबल करके लगाना है। अब इसको यहाँ से इस तरीके से अंदर की साइड दबाएंगे। अब देखिए दोनों पट्टियों को हम इस तरीके से रख के बराबर कर लेंगे। यहाँ पे बराबर होना चाहिए। अब हमें पट्टी को नापना है अपने Blouse से और गला भी नापना है। अब जैसे ये पट्टी है तो इससे हम इस तरीके से नाप लेंगे। ये देखिए पट्टी बराबर है। अब गले को भी नापेंगे। यहाँ पे गला भी बराबर है, बस यहाँ पे आधा इंच बड़ा है तो वो हमारा सिलाई में चला जाएगा। अब कपड़े को हमें तिरछा करना है, गले की पट्टी निकालनी है। अब जैसे हमारा चौखूटा कपड़ा है तो हमें कुन्ने से इसको तिरछा करना है इस तरीके से। अब हम यहाँ पे चौड़ाई लेंगे डेढ़ इंच। अब गले के ऊपर हम ये पट्टी रखेंगे। अब इसके बाद ये पट्टी को काट लेंगे। अब ये पट्टी लगा ली। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से पट्टी लगानी है। गले में पट्टी लग गई है। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से पाइपिंग लगानी है। तो ये पट्टी को रखेंगे। अब इसकी पाइपिंग बनाएंगे।
अब ये बोन पट्टी तैयार है, दोनों साइड पट्टी लग गई। अब हम पीछे का पल्ला तैयार करेंगे और वो भी डिजाइन का। अब देखिए पीछे की साइड हमने सिलाई लगा ली है इस तरीके से। यहाँ पे बीच में निशान लगा लेंगे। अब ये बुकरम है तो हमें अपना गला बनाना है, उतनी बुकरम रखनी है। यहाँ पे हम थोड़ा सा ही कपड़ा छोड़ेंगे, गला हैवी बनाएंगे बड़ा। तो देखिए हमें ये बुकरम की लंबाई है वो है दस इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है दस इंच। दस इंच लंबाई है, दस इंच चौड़ाई है। तो हमने ये बुकरम ज़्यादा ली है। अब हम यहाँ पे गले की चौड़ाई लेंगे, वो ढाई इंच की लेंगे। गले की लंबाई तीन इंच। अब हमने यहाँ पे सात इंच है। अब इसके बाद हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। अब इसको डबल करके यहाँ पे बीच में कैंची का कट लगा लेंगे इस तरीके से। अब ये हमारा जो बीच में कट लगा हुआ है, ये दोनों कटों को बराबर मिलाएंगे। अब कैंची के कट लगाने के बाद अब इसको अंदर की साइड दबा देंगे।
अब हम इसमें पीछे की साइड प्लेट डाल लेंगे। अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे पीछे की साइड प्लेट का। तो यहाँ पे हम पाँच इंच पे निशान लगा रहे हैं। इसकी लंबाई रखेंगे चार इंच की। अब ये दोनों साइड हमने ये प्लेटें डाल ली। अब इसमें हम आगे का पल्ला जोड़ेंगे। अब यहाँ से हमें आगे का पल्ला जोड़ना है। पहले शोल्डर पे सिलाई लगाएंगे। अब शोल्डर पे सिलाई लगाने के बाद अब इसकी फिटिंग करेंगे इस तरीके से। यहाँ पे कपड़े को दबाएंगे डेढ़ इंच, क्योंकि साढ़े सात इंच हमारा फिटिंग का कपड़ा है इस तरीके से, तो हमने डेढ़ इंच लिया है, तो ये डेढ़ इंच हम यहाँ पे कपड़े को दबा देंगे। अब दूसरी साइड भी डेढ़ इंच कपड़े को दबाना है। इसको यहाँ से बराबर करना है क्योंकि छोटे बड़े पल्लर हो जाते हैं, इसलिए हमें यहाँ से बराबर करना है। अब यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे डेढ़ इंच पे इस तरीके से। अब इसके बाद हम कमर का नाप लेंगे। अब जैसे हमारा Blouse है तो इससे हमें कमर का नाप लेना है, तो यहाँ से हम इसको नाप लेंगे। देखिए कमर तो हमारे बराबर है। अब हम इसमें बाजू लगा लेंगे। तो बाजू के लिए हमें यहाँ पे आरूमल पहले बराबर देखनी है, यहाँ से बराबर होनी चाहिए, दोनों छोटे बड़े नहीं होने चाहिए। तो ये दोनों आरूमल बराबर हैं। अब यहाँ से थोड़ा सा सिलाई खोल लेंगे और बाजू लगाएंगे। अब बाजू पे देखिए हमने अस्तर और कपड़े को दोनों को बराबर जोड़ लिया है और अस्तर के बराबर कटिंग भी कर ली है। अब हमें यहाँ पे बाजू पहले रख के नापना है इस तरीके से।
अगर हमें चौड़ाई ज़्यादा लगेगी तो थोड़ा थोड़ा हम बाजू को काट लेंगे। अब देखिए बाजू थोड़ी सी चौड़ाई में ज़्यादा है तो थोड़ा सा काट लेंगे, एक इंच ज़्यादा है। अब बाजू लगाएंगे। यहाँ पे हमारा जो शोल्डर है इसके बराबर हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे, क्योंकि इसकी जो बॉर्डर है वो लगाएंगे। अभी हमारा बॉर्डर है तो इसको भी हमें यहाँ से बराबर करके लगाना है बीच में, इस तरीके से दोनों साइड आधा आधा आ जाए। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके कुछ समझ में ना आए तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट ज़रूर करें। अब बॉर्डर लगाने के बाद अब हम फिटिंग कर लेंगे। अब इसके बाद बाजू को रख के फिटिंग का नाप लेंगे। यहाँ पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब बाजू की फिटिंग करने के बाद दूसरी बाजू भी इसी तरीके से फिटिंग करेंगे। यहाँ से थोड़ा सा खोल लेंगे, आरुमल को बराबर रखेंगे। अगर छोटे बड़े आरुमल हों तो इसी तरीके से आप बराबर कर लें। अब ये बाजू को थोड़ा सा काट लेंगे, क्योंकि मैंने जब बाजू नापी थी तो थोड़ा सा बड़ा था, यहाँ से यहाँ से थोड़ा सा काट लेंगे। अब हम अपनी पहली वाली मोरी के बराबर दूसरी वाली मोरी की फिटिंग करेंगे। तो इस तरीके से नाप लेंगे और यहाँ पे निशान लगा देंगे और इसको ऐसे जोड़ लेंगे।
अब देखिए दोनों साइड हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली, बाजू भी लगा ली। अब हम पीछे डोरी लगाएंगे। तो अगर आप पे डोरी बनाना नहीं आता है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें। अगर आप बाज़ार की डोरी लगाना चाहें तो बाज़ार की भी लगा सकते हैं। अगर आप पे नहीं आता है डोरी बनाना तो आप हमारे चैनल में देख लें। और ये मेरा पूरा Blouse बन के तैयार है और पीछे मैं रेडीमेड डोरी लाई हूँ बाज़ार से, वो लगाऊंगी। तो इसके लिए मैंने ये डोरी बाज़ार से ली है और यहाँ पे मैं डोरी लगा लूँगी। और ये पूरा Blouse मेरा बन के तैयार है और यहाँ पे फुंदना लगाऊंगी। ये डोरी है और इसमें फुंदना लगा लूँगी। ये पूरा Blouse बन के तैयार है। और यहाँ पे मैं काज बनाऊंगी और जो अंदर वाली पट्टी है यहाँ पे हुक लगाऊंगी। तो देखिए अगर आप पे काज और हुक बनाना नहीं आता है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें। तो देखिए यहाँ पे हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे काज के लिए। और ये जो सिलाई है इसको अंदर के साइड इस तरीके से दबा देंगे। अब देखिए हमारा ये Blouse बन के तैयार है पूरा। अगर पीछे का गोल गला रखना चाहें तो गोल भी रख सकती हैं, मगर मैंने ये बुकरम का बनाया है डिजाइन का। तो यहाँ पे डोरी लगा लेंगे। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।